हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Abid Akay and welcome to Techsore. क्या आपके वन प्लस के किसी भी फ़ोन में लोकेशन या जीपीएस सही से नहीं चल रहा है तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करें, आइए जानते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको दो से तीन तरीके बताऊंगा जिससे आपकी Problem Solve हो जाएगी। तो सबसे पहले हम ट्राई करते हैं बेसिक ट्रबल शूटिंग। तो कंट्रोल सेंटर को आप स्क्रॉल डाउन करके इस तरीके से नीचे लाएं एंड आपको अपने वाईफाई एंड मोबाइल डेटा को बंद करके एक बार चालू कर लेना है। यहाँ पर मैं मोबाइल डेटा नहीं कर रहा हूँ, बट आप दोनों को एक बार बंद करें और चालू कर लें। एंड इसके बाद अगर आपने इस तरीके से पावर सेविंग मोड को ऑन रखा है तो पावर सेविंग मोड भी ऑफ करें, क्योंकि पावर सेविंग मोड की वजह से डिवाइस सही से पूरी परफॉर्मेंस नहीं कर पाता है। ठीक है, इसे ऑफ कर दें। एंड लोकेशन की जो ऑन है, एंड लोकेशन अगर ऑन है तो उसे एक बार बंद करें एंड उसे ऑन करें। तो ये हो गई हमारी बेसिक ट्रबल शूटिंग। अब ये करने के बाद आप चेक कर सकते हैं आपकी Problem Solve हुई है या फिर नहीं। मोस्ट ऑफ द टाइम इस तरीके से Problem Solve हो जाती है, बट प्रॉब्लम अभी भी आ रही है। तो यहाँ पर हमारा दूसरा तरीका, आपको कंट्रोल सेंटर को वापस से नीचे लाना है एंड यहाँ पर आपको लोकेशन दिखाई देगा, इस पे लॉन्ग प्रेस करें। लॉन्ग प्रेस करने के बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे वाईफाई एंड ब्लूटूथ स्कैनिंग, इस पे क्लिक करें। तो WiFi scanning and Bluetooth scanning दोनों यहाँ से ऑन होना चाहिए। इससे लोकेशन और एक्यूरेट और एक्यूरेसी के साथ आपको पता चलती है, तो आप इसे ज़रूर ऑन रखिए। ठीक है, एंड इसके बाद यहाँ से बाहर निकले निकलें और आप चेक कर सकते हैं प्रॉब्लम सही हुई है या फिर नहीं। नहीं हुई है तो यहाँ पर आखिरी तरीका, फोन की सेटिंग्स में चले जाएं एंड इसके बाद स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आए। यहां पर आप देख पाएंगे बैटरी, तो बैटरी पे क्लिक करें एंड यहां पे आने के बाद नीचे आपको दिखाई देगा मोर सेटिंग्स, इस पे क्लिक कर लें। यहां पर देखिए सबसे ऊपर है हाई परफॉर्मेंस मोड। मैं आपको ये रिकमेंड तो नहीं करूंगा, बट हाँ आप इसे एक बार ऑन करके ट्राई कर सकते हैं। ठीक है, मेन मुद्दा यह है कि यहां पर हमें आना है ऑप्टिमाइज बैटरी यूजेज पे, इस पे क्लिक करें और जो भी एप्लीकेशन में बराबर नहीं काम कर रहा है लोकेशन या जीपीएस, उसे यहां पर ढूंढ लें। एग्जाम्पल के लिए यहां पर है फाइंड my device, इसमें लोकेशन नहीं चल रहा है, आप किसी पे भी ट्राई कर सकते हैं ये सेटिंग। तो देखिए ये मैंने ऑटो ऑप्टिमाइज पे मैंने रखा है, तो यहाँ पर क्या करना है, don't optimise रखना है। आप उस एप्लीकेशन को, अपने उस एप्लीकेशन को don't optimise करें जिसमें भी प्रॉब्लम आ रही है। ठीक है, क्या होता है ऑटो ऑप्टिमाइज होने की वजह से एप्लीकेशन ऑटोमेटिक स्लीप मोड में चली जाती है, तो यहाँ पर don't optimise रखें। ठीक है, अब इसके बाद यहाँ पर है लास्ट में ऐप बैटरी मैनेजमेंट, इस पे क्लिक करें।
यहाँ पर अपनी एप्लीकेशन ढूंढ लें। एग्जाम्पल के लिए मैं ले लेता हूँ फाइंड माई डिवाइस अगेन। अब यहाँ पर आपको ध्यान रहे अलाउ फोरग्राउंड फोरग्राउंड एक्टिविटी ये ज़रूर ऑन रखें, क्योंकि जो भी नोटिफिकेशंस आती हैं आपको uh, कब राइट लेना है कब टर्न लेना है, अगर आप नेविगेशन यूज़ कर रहे हैं तो वहाँ पर नोटिफिकेशन आती रहती है, तो उसके लिए ये बहुत काम का होता है फोरग्राउंड एक्टिविटी, ठीक है। एंड इसके बाद अलाउ बैकग्राउंड एक्टिविटी, तो ये भी ज़रूर ऑन रखें। बैकग्राउंड एक्टिविटी एप्लीकेशन के लिए बहुत ज़रूरी होती है, आप इसे भी ऑन रखें, ठीक है। एंड और most important allow auto launch, तो ये तीन ज़रूर ऑन रखें। इससे आपकी जो भी लोकेशन या gps की प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। एंड इसके बाद एक बार अपने फ़ोन को रीस्टार्ट या रीबूट ज़रूर कर ले, बंद करके चालू ज़रूर कर ले, जिसके बाद आपकी प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। बाय बाय।